आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं मार्केट से बत्थू खरीद के लाई हूँ और palak. आज मैं palak और बथुआ का daal बनाऊंगी, बहुत बेहतरीन daal बनता है। अब मैं इसको अच्छे से पूरा चेक करूंगी, कहीं कीड़े तो नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है। इसको अच्छे से साफ करूंगी, साफ करके बारीक बारीक काट करके फिर आगे का सारा प्रोसीजर आपको बताऊंगी कैसे बने। दोस्तों जैसे आप देख पा रहे हैं कि हम इसको एकदम बारीक बारीक चाकू से काट रहे हैं। पूरा बथुआ और palak एकदम अच्छे से बारीक बारीक काट लेंगे। जैसे आप देख पा रही हैं कि palak को मैंने अच्छे से काट लिया है बारीक पतला। अब मैं बथू ली हूँ, उसको भी काटूंगी बारीक बारीक। दोनों को मिक्स करके शपयता में बनाऊंगी। बहुत बढ़िया, बहुत tasty बनता है। बना के मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे आप देख पा रहे हैं बत्थू को मैंने अच्छे से एकदम बारीक काट लिया। अब मैं इसमें इतना सा धनिया काटूंगी। धनिया से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अभी धनिया का सीजन है, इसलिए धनिया daal में डालना बहुत अच्छा होता है। जैसे आप देख पा रही हैं palak की daal बनाने के लिए मैंने अरहर का daal ली हूँ और थोड़ा सा चने की daal ली हूँ। आप इसे काली daal, उड़द की daal जो आती है वो भी डाल सकते हैं, पर मैं अरहर और चने की ही daal डाल रही हूँ क्योंकि काली daal बच्चों को पसंद नहीं आता है। और बथुआ मैंने अच्छे से काट के धो के palak बथुआ रख रखी हूँ। अब मैं कुकर में daal डालूंगी और इसको अच्छे से धोऊंगी पानी से। आप देख पा रहे हैं daal धो करके daal में पानी डाल के मैंने रख दिया है। अब ये palak को मैं daal में डाल दूंगी। इसमें बत्थू भी है, palak भी है, हरी धनिया है। अब मैं इसको daal में डालूंगी। अब daal में सिर्फ मैं नमक डालूंगी, बाकी हल्दी हम नहीं डालते हैं। palak वाली daal में हल्दी हम नहीं डालते, इसलिए इसमें हल्दी नहीं डालूंगी, नमक डालूंगी। डाल करके इसको पकने के लिए कुकर बंद करके रख दिया। अब मैं कुकर का ढक्कन लगा दिया, लगा करके इसको दस मिनट तक पकने के लिए छोड़ूंगी। दोस्तों जैसे आप देख पा रहे हैं मेरा शपयता एकदम बन के रेडी है। अब मैं इसमें तड़का लगाऊंगी। तड़का बताती हूँ क्या क्या डालना है, आपको दिखाती हूँ। जैसे आप देख पा रहे हैं मैंने छोटा सा सस्पेन लिया है और उसमें मैंने तेल डाल दिया है। अब तेल मेरा गर्म हो रहा है। अब डालूंगी हींग, थोड़ा सा हींग मैंने daal में डाल दिया तेल में। अब मैं डालूंगी कटा हुआ लहसुन। अब दो मिनट तक इसको मैं लहसुन को मैं सुनहरा होने तक भूनूंगी, क्योंकि लहसुन थोड़ा टाइम में पकता है, तो इसको थोड़ा धीरे धीरे पकाना है, इसको जलाना नहीं है। जला देंगे तो स्वाद नहीं आएगा। इसको मैं नॉर्मली आंच पे पका रही हूँ। ये पकने के बाद इसमें लाल मिर्ची डालूंगी। फिर मैं अपने शपयता में तड़का लगाऊंगी। बहुत बेहतरीन तरीके का शपयता बनता है। आजकल की जनरेशन को पसंद नहीं है, लेकिन हर माँ को चाहिए कि अपने बच्चों को palak, बथुआ, सरसों साग जरूर खिलाएं, किसी न किसी बहाने से खिलाएं। सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अब देखिए लहसुन एकदम सुनहरा हो गया। अब मैं इसमें लाल मिर्च डालूंगी।
अब मैं इसका तड़का लगाऊंगी अपने शपयिता में। बहुत बढ़िया बनता है, बड़ा अच्छा टेस्ट आता है। आप भी अपने घर पे जरूर बनाइए बत्थू पालक का शपयिता। आप भी खाइए, बच्चों को भी खिलाइए। मैंने तड़का लगा दिया दाल में। अब मैं आराम से चावल के साथ में इसको खाएंगी। जैसे आप देख पा रहे हैं कि मेरा पालक बत्थू का शपयिता एकदम बन के रेडी है। चावल के साथ में आराम से खाइए, एंजॉय कीजिए। मेरे लिए लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। और आप लोगों का मुझे अच्छा सपोर्ट मिल रहा है, मैं आप लोगों का धन्यवाद करती रहूंगी। आप मेरा सपोर्ट करते रहिए। Thank you.